हे हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग। हमारे पास OnePlus Bullet Wireless Z base edition है। ऑलरेडी रिव्यू कर चुका हूँ comparison with OnePlus Bullet Wireless Z जो नॉर्मल एडिशन है उससे कंपैरिजन कर चुका हूँ। साथ में हमारे पास Realme Buds Wireless Pro launch हुए थे I think three thousand rupees के आसपास, अभी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के मिल रहे हैं। इनका भी मैं एक डिटेल रिव्यू कर चुका हूँ। तो आज के वीडियो के अंदर I think after one week of use मैं इन दोनों का एक डिटेल कंपैरिजन करने वाला हूँ। आपको बताऊंगा एक्चुअल में हर एक डिपार्टमेंट के अंदर, जहाँ पे म्यूजिक हो, कॉलिंग हो, गेमिंग हो, कंफर्ट हो, जितने भी इंपॉर्टेंट सेगमेंट है सबके अंदर ये कैसा परफॉर्म करते हैं और एज पर प्राइस 2000 वर्सेस 3500, इन दोनों में से आपके लिए बेस्ट ऑप्शन कौन सा हो सकता है। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगा। वैसे जितने भी आपको मैं गैजेट्स दिखाता हूँ सबके सब मैंने खुद के अपनी हार्ड अर्निंग मनी से परचेस किए हुए हैं। कुछ भी यहाँ पे review unit, fake promotion, paid marketing वगैरह कुछ भी नहीं है। तो मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है वहाँ पे ऑल को सिलेक्ट कर दीजिएगा। So let's begin the video. चलिए स्टार्ट करते हैं स्पेसिफिकेशन वाइज। तो स्टार्ट करता हूँ Realme Buds Wireless Pro के स्पेसिफिकेशन से। तो यहाँ पे बॉक्स के ऊपर बताया गया है कि आपको L D A C Bluetooth audio codec का सपोर्ट दे दिया गया है। एडिशनली आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन दे दिया गया है। इसके अलावा 22 आवर्स का प्लेबैक टाइम अगर आप विदाउट ए एन सी सुनते हैं, ए एन सी अगर आप एक्टिवेट करते हैं आपको 16 आवर्स का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। मैग्नेटिक इंस्टेंट कनेक्ट कंट्रोल्स दिए गए हैं, ट्रांसपेरेंसी मोड मिल जाता है, 13.6 एम एम के बेस बूस्ट ड्राइवर दिए गए हैं। इसके अलावा क्विक चार्जिंग में 5 मिनट्स में आपको 100 मिनट्स का चार्जिंग प्लेबैक टाइम मिल जाता है। 119 सुपर लो लेटेंसी दिया गया है। काइंड ऑफ इसके अंदर आपको एक गेमिंग मोड भी देखने को मिल जाता है। लेटेंसी काफ़ी कम आपको देखने को मिल जाती है। बात करता हूँ यहाँ पे OnePlus Bullet Wireless Z base edition की। तो बॉक्स के ऊपर क्या क्या स्पेसिफिकेशन आपको मैं बता देता हूँ। लिखा गया आपको बेस बूस्ट ड्राइवर मिलने वाले हैं, नाइन पॉइंट टू एम के ड्राइवर्स मिलते हैं। क्विक चार्जिंग की बात करता हूँ, आई थिंक सबसे फास्ट यही है। टेन मिनट्स के अंदर आपको टेन आवर्स का बैटरी बैकअप दे देंगे अगर आप oneplus के वाप चार्ज के थ्रू चार्ज करते हैं। नॉर्मल आपको सेवनटीन आवर्स का बैटरी लाइफ देखने को मिल जाती है। आपको बताया गया क्लियर एंड स्टेबल कॉल्स मिलेंगे। वाटर एंड स्वेट रेजिस्टेंस है, आईपी रेटिंग नहीं लिखी गई है बट I P fifty five rating के साथ आते हैं। वहीं पे Realme Buds Wireless Pro I P X four rating के साथ आते हैं। इसके अलावा आपको इसके अंदर भी मैग्नेटिक कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। वैसे कंट्रोल से मैं बात करता हूँ तो आपको यहाँ पे अगर हम OnePlus Bullet Wireless Z base edition की बात करते हैं तो जो कंट्रोल्स हैं वो आपको यहाँ पे बैटरी के ऊपर तीन बटन्स देखने को मिल जाते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। बट अच्छी चीज़ क्या है, Realme Buds Wireless Pro में आपको चार बटन दिए गए हैं। जो फोर्थ बटन है आप इसके through active noise cancellation on off कर सकते हैं, गेमिंग मोड में जा सकते हैं। इसके अंदर डेफिनेटली आप कंट्रोल्स के अंदर एडवांटेज आपको Realme Buds Wireless Pro में ज़्यादा देखने को मिलेगा compare to OnePlus Bullet Wireless Z base edition. इसके अलावा वेट की बात करता हूँ तो OnePlus Bullet Wireless Z base edition का वेट सिर्फ 26 ग्राम है, काफ़ी लाइट वेट है। इवन जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी स्पोर्टी लुक दिया गया है।
तो पहनने में कंफर्टेबल है, साथ में आप इजीली इसको sports activities like running, jogging, outdoor condition में अगर मान लीजिए आप हैवी रनिंग करते हैं तो भी आपके लिए ज़्यादा better option OnePlus Bullet Wireless Z होगा compare to Realme Bud Wireless Pro. Realme Bud Wireless Pro का जो वेट है 33 ग्राम दिया गया है, पहनने में काफ़ी हैवी है। इवन आप अगर आप रनिंग करने का सोच रहे हैं तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि ये जो बर्ड्स हैं ईयर से बाहर आ सकते हैं। तो जब बात आएगी यूजिबिलिटी एंड कंफर्ट की, तो मैं कहूँगा OnePlus Bullet Wireless Z base edition ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है compare to Realme Bud Wireless Pro. इसको बात करता हूँ मैं कॉलिंग डिपार्टमेंट की, तो कॉलिंग के अंदर आपको environmental noise cancellation Realme Bud Wireless Pro में देखने को मिल जाता है। नॉर्मल वर्ड से बात करता हूँ तो आपको यहाँ पे नॉइज़ कैंसिलेशन अच्छा देखने को मिलेगा। इवन जो आवाज़ है आगे काफ़ी लाउड जाती है, क्लियरिटी में स्लाइटली लैक करते हैं, बट स्टिल मैं कहूँगा आपको indoor condition even outdoor condition में भी लाइट ट्रैफिक में भी आपकी आवाज़ आगे लाउड पहुँचा देता है, आगे इंसान समझ लेगा। क्लियरिटी में थोड़ा बहुत लैक करते हैं। वही मैं बात करता हूँ OnePlus Bullet Wireless Z base edition की, तो आई की तो यहाँ पे डेफिनेटली मुझे कॉलिंग में लैक करते नजर आए थे। इंडोर कंडीशन आप इजीली यूज़ कर सकते हैं, बट आउटडोर कंडीशन में कॉलिंग में थोड़ी बहुत मुझे शिकायत थी। और सबसे बेस्ट यही होगा जो मैंने डिटेल रिव्यू किया है उनके अंदर इन सभी के live calling sample, indoor condition, outdoor condition, even जो विंड इफेक्ट वगैरह होता है सब कुछ दिखा रखा है, आप जाइए खुद जज कर लीजिए। तो गेमिंग डिपार्टमेंट की तो पहली चीज़ कंपनी ने क्लेम किया कि एक्चुअल में आपको up to 119 milli second latency मिलेगी Realme Bud Wireless Pro के अंदर। वहीं पे OnePlus Bud Wireless base edition की जो सबसे कम लेटेंसी है वो है 100 मिली सेकेंड। तो यहाँ पे अगर मैं वर्ड्स की बात करता हूँ तो definitely OnePlus Bud Wireless Z की लेटेंसी काफ़ी कम है, बेटर ऑप्शन गेमिंग के लिए बेस एडिशन है compare to Realme Bud Wireless Pro. But wait कीजिए, एक्चुअल के अंदर OnePlus Bullet Wireless Z जो गेमिंग डिपार्टमेंट है वहाँ पे आपके पास oneplus फ़ोन होना चाहिए, वो भी अबाउट सिक्स, oneplus सिक्स के ऊपर का आपके पास सीरीज़ है। उसके बाद आप यहाँ पे फेनेटिक मोड पे अगर गेम खेलते हैं आपको तब जाके अप टू 100 मिली सेकेंड तक लेटेंसी मिलेगी। ये चीज़ यहाँ पे ये टर्म्स कंडीशन है, ये आपको Realme Bud Wireless Pro में देखने को नहीं मिलती है। तो नॉर्मली अगर मैं बात करता हूँ, अगर आप नॉन oneplus फ़ोन के साथ खेलोगे तो डेफिनेटली यहाँ पे Realme Bud Wireless Pro better option है। अगर आपके पास oneplus फ़ोन है, oneplus सिक्स सीरीज़ के ऊपर का कोई भी फ़ोन है, तो गेमिंग के लिए फिनेटिक मोड के अंदर आपके लिए बेस एडिशन थोड़ा सा बेटर ऑप्शन होगा। बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर की, एक्चुअल में म्यूजिक में कैसा परफॉर्म करते हैं। स्टार्ट करते हैं Realme Bud Wireless Pro से। पहली चीज़ आपको 13.6 mm के ड्राइवर दिए गए हैं। एडिशनली आपको L T S C Bluetooth audio codec दे दिया गया है, सुनने में बहुत एक्साइटेड कर देता है। बात करता हूँ म्यूज़िक के अंदर, तो आपको यहाँ पे बेस डेफिनेटली देखने को मिलेगा। आवाज़ में काफ़ी लाउडनेस थी, बेस भी इजीली फील होता है। स्पेसिफिकली आप मान लीजिए आप पंजाबी सॉन्ग सुनते हैं, रैप वगैरह सुनते हैं, तो बैकग्राउंड में जो बीट्स वगैरह है लाउड एंड थोड़े से क्लियर सुनाई देते हैं। बट आप मान के चलिए 80% बिलो पे सुनोगे आपको क्लियरिटी देखने को मिलेगी, पर जैसे आप 90 100 पे जाते हैं वहाँ पे बैलेंसिंग में काफ़ी ज़्यादा लैग करना स्टार्ट कर देते हैं। लाउडनेस होने के बाद भी आपको एक एक्सट्रीम बेस देखने को नहीं मिलेगा, क्लियर बेस देखने को नहीं मिलता है। बैलेंसिंग की बात करता हूँ तो आप मान के चलिए सेपरेशन है सिंगर की आवाज़ का अलग का और जितने भी इंस्ट्रूमेंट बज रहे हैं वो काइंड ऑफ आप 80% 90% वॉल्यूम पे जाते हैं तो काइंड ऑफ मिक्सअप होना स्टार्ट हो जाता है और थोड़ा बहुत अनोइंग कर देता है। तो यहाँ पे म्यूज़िक के अंदर आपको एक सेटिस्फैक्ट्री म्यूजिक एक्सपीरियंस देखने को नहीं मिलने वाला है। बट अगर आप बिलो 70% वॉल्यूम पे सुनना चाह रहे हैं तो मैं कहूँगा आपके लिए एक डिसेंट ऑप्शन दे दिया गया है। प्राइस के अकॉर्डिंग बात करता हूँ, इसकी प्राइस चेंज होती रहती है, कभी तीन हज़ार कभी साढ़े तीन हज़ार रुपये। तो मेरे अकॉर्डिंग तीन साढ़े तीन हज़ार के लिए वर्दी नहीं है। मैक्सिमम अगर बात करता हूँ मेरे ओपिनियन की तो जो म्यूजिक एक्सपीरियंस है वो दो से ढाई हज़ार के बीच वाला है। इससे ज़्यादा इसके म्यूजिक के लिए मैं पे करने वाला नहीं हूँ। अब बात करते हैं OnePlus bullet wireless Z base edition की। पहले हम बात करते हैं वो लोग जिनके पास oneplus फ़ोन नहीं है, आई थिंक 90% ऐसे लोग होंगे। देन हम बात करेंगे 10% वो लोग जिनके पास oneplus फ़ोन होगा। अगर आपके पास oneplus फ़ोन नहीं है तो मैं डायरेक्टली कहूँगा आप one plus bullet wireless Z normal edition को रिकमेंड कीजिए कंपेयर टू बेस एडिशन। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ उसका आंसर मैं दे देता हूँ। ट्राई किया गया बेस को बूस्ट करने का, बट जो ड्राइवर का साइज़ है वो सिर्फ 9.2 mm का है और अगर आपके पास oneplus फ़ोन नहीं है तो जो बैलेंसिंग वगैरह है काफ़ी ज़्यादा लैग कर रही थी। इवन जो क्लियरिटी है वो भी आपको नॉर्मल सुनाई नहीं देगी। थोड़ी जो सिंगर की आवाज़ है वो आपको नेचुरल सुनाई नहीं देती है, जो पिच वॉल्यूम में थोड़ा सा कम सुनाई देता है। इवन जो मिड्स वगैरह है, जो हाइज वगैरह है वो भी काइंड ऑफ मिक्स हो रही है। और ये मैंने एक नहीं दो नहीं काफ़ी सारे सॉन्ग्स में फील किया था। स्पेसिफिकली आप मान लीजिए आपको बॉलीवुड सॉन्ग्स पसंद है, आपको सैड सॉन्ग, रोमांटिक सॉन्ग वगैरह सुनने होते हैं, काइंड ऑफ सॉन्ग्स को फील करना होता है, तो यहाँ पे आपके लिए ये डिज़ाइन किए हुए नहीं है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं oneplus यूजर्स के। तो मैंने यहाँ पे OnePlus Nord and OnePlus seven Pro दोनों के साथ यूज़ किया। मेरे पास यही दो फ़ोन है। यहाँ पे जो म्यूजिक एक्सपीरियंस है काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो जाता है। स्पेसिफिकली आपको बेस विथ क्लियरिटी सुनाई देना स्टार्ट कर देते हैं। जो सेपरेशन वगैरह, जो बैलेंसिंग वगैरह है वो भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव कर देते हैं, बट उसको मैं बेस्ट नहीं कहूँगा। आपको यहाँ पे बेस को बूस्ट करने ट्राई किया गया है, बट क्योंकि ड्राइवर का साइज सिर्फ 9.2 mm है तो यहाँ पे बेस को बूस्ट करने में बहुत इश्यूज आ रहे थे। इवन 90 से 100% जो वॉल्यूम है वहाँ पे स्लाइटली आपको फील होता है कि थोड़ी आवाज़ है हल्की बहुत क्रैक करना स्टार्ट कर देती है। नॉर्मली हम बिलो 90% पे म्यूजिक वगैरह सुनते हैं तो उस केस में डेफिनेटली आपको बेस विथ बैलेंसिंग फील करा के चले जाते हैं। यहाँ पे डेफिनेटली oneplus यूजर्स को थोड़ा बहुत एडवांटेज मिल जाता है और इनसे बेटर ऑप्शन है आप directly one plus bullet वाले जी नॉर्मल एडिशन को रिकमेंड कीजिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ बेस की बात नहीं हो रही है। ओवरऑल जब हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के म्यूजिक सुनते हैं उसके according one plus bullet वाले जी नॉर्मल एडिशन वे बेटर है कंपेयर टू बेस एडिशन।
तो आई थिंक मैंने आपको सभी इंपॉर्टेंट सेगमेंट्स कवर अप कर दिए हैं, बता दिए हैं। आपको खुद को आइडिया लग गया होगा आपके लिए बेस्ट ऑप्शन कौन सा है। एट द एंड पैसा आपका, आपको खुद को डिसाइड करना है। सोचिए समझिए, डिसाइड कीजिए। कंपनी जो क्लेम करती है, जो मार्केटिंग करती है, उसमें और रियलिटी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। और वैसे सबसे बेस्ट वे यही होगा, अगर आपको कोई पसंद आया है, दोनों के डिटेल रिव्यू के वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, एक बार आप वो चेक करना मत भूलिएगा। और हाँ, इन सभी के बेस्ट परचेज प्राइस लिंक वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। प्राइस चेंज होती रहती है तो एक बार वो चेक कर लीजिएगा ताकि आपको प्रॉपर आइडिया लग जाए। चाहे तो आप डायरेक्टली वहाँ से परचेज भी कर सकते हैं। और इस मार्केटिंग टाइम पे हमेशा सोचिए समझिए, उसके बाद अपना डिसीजन फाइनल कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, यूज़फुल लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलता हूँ अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। अभी अपना ख्याल रखिए, stay safe, take care yourself.